नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सबका चैनल पे। आज मैं आप सबसे बात करूंगा स्लिप डिस्क और जो हमारी स्पाइन में, जो हमारी रीढ़ की हड्डी में अक्सर आपने देखा होगा कि लोगों को ऑपरेशन की, sciatica की जो तकलीफ़ आती है, क्यों होती है ये पहले इसको समझेंगे और इसके निवारण के लिए आगे हम क्या कर सकते हैं इसको भी समझेंगे। आइए, तो जैसे कि आप मेरे सामने ये हड्डी देख रहे हैं, ये बेसिकली आपके कूल्हे की हड्डी है और ये जो है आपकी रीढ़ की हड्डी है और ये जाके आपके मस्तिष्क में पीछे जुड़ती है बेसिकली, है ना। जब ये व्यक्ति खड़ा होता है तो इसके पीछे के जो भाग हैं ये इस तरीके से हड्डी इसमें दिखती है, है ना। इसको हम स्पाइनस प्रोसेस बोलते हैं। और ये जो आपको हड्डियों के बीच में दिखाई दे रहा है, ये जो सफ़ेद सफ़ेद, ये इसके बीच की गद्दी है बेसिकली, जिसको हम डिस्क बोलते हैं, है ना। ये जो पीला पीला भाग आपको दिख रहा है, ये इसके बीच से जो नसें निकलती हैं वो हो गई। लाल भाग जो है खून का जो ब्लड सप्लाई करता है वो हो गया। अब बेसिकली क्या होता है, जब हम इनको सामान वगैरह कुछ गलत तरीके से उठाते हैं, अगर आप इस तरफ देखें तो आपको ये कुछ लाल लाल भाग दिखाई दे रहा है। ये बेसिकली क्या हुआ, यहाँ पे जो गद्दी है, मैं आपको जूम करके दिखाता हूँ थोड़ा। जैसे देखिए, अब ये जो गद्दी थी, यहाँ की जो गद्दी है, है ना, ये प्रेशर के वजह से साइड से बाहर निकल गई। अगर आप ध्यान से देखें तो देखिए इस तरीके से बाहर निकल गई है। अब बाहर तो निकल गई, अब बाहर निकलने के वजह से क्या है, अगर आपको ये भाग जो दिख रहा है, यहाँ से जो नस निकल रही है, अगर ये ज़्यादा बाहर निकल जाए और इस नस को दबाने लगे तो बेसिकली हमको क्या है, पाँव में झुंझुनाहट, है ना, दर्द, कमर का दर्द जो है पाँव में जाने लगेगा, झुंझुनाहट होगी, पाँव पता नहीं चलता, ये सारी तकलीफ़ें जो है हमको दिखने लगती है। इसके अलावा बहुत ज़्यादा सीवियर केसेस में पाँव वगैरह चलना बंद भी हो जाता है और पेशाब आना रुक जाता है, लेट्रिन आना भी कई लोग को रुक जाता है। इसको हम बोलते हैं क्वाडा इक्वाइना सिंड्रोम। बहुत ही सीवियर केस होता है, किंतु लोगों को हो सकता है। तो आइए अब इलाज की बात करते हैं। तकलीफ आपने देख ली, इलाज देखिए तो सबसे पहला जो सबसे बढ़िया कारगर इलाज है इसमें फिजियोथेरेपी, क्योंकि मांसपेशियों और जो सॉफ्ट टिश्यूज़ हैं उसको अगर हम स्ट्रेंथन करेंगे, उसकी ताकत बढ़ाएंगे, तो ये जो डिस्क आपकी बाहर निकली है, बाहर निकलने से रुक सकती है और इसके उपरांत जो है आपको सिम्टम्स भी धीरे धीरे कम हो सकते हैं। दूसरा जो मेन तरीका है वो है गोलियां खाना। दर्द निवारक जो भी दवाएं हम वगैरह खाते हैं इसमें, वो बेसिकली आपको टेम्प्रेरी रिलीफ देती है। इसके अलावा मसल रिलैक्सेंट्स वगैरह खाते हैं। कई बार क्या मोस्टली जैसे आपने कुछ भारी उठाया है ना, मांसपेशी एक तरफ की खिंच गई, खींचने के वजह से जो है रीढ़ की हड्डी टेढ़ी हो गई, तो वो सब यूजुअली उससे ठीक हो जाता है। किंतु अगर आपको ऐसा ही डिस्क, स्लिप डिस्क जैसे हम कह रहे हैं, या disc bulge हो गया है, इसमें दोस्तों फिर वर्जिश और इससे बहुत ज़्यादा रिलीफ नहीं आता। तो इसके लिए फिर हमें क्या है, ऑपरेशन कराने की नौबत आ जाती है। ऑपरेशन भी अगर आप देखें तो कुल मिला के मैं आपको तीन किस्म के ऑपरेशन बताऊंगा।
पहला तो जो लोग यूजुअली करते हैं कि बड़ा सा चीरा देंगे, है ना, उसके उपरांत ही कुछ आगे करेंगे, ठीक है। पहले ये लोग करते थे क्योंकि इसमें रिकवरी रेट थोड़ा सा आपका लंबा हो जाता है, सक्सेस रेट तो मोर और लेस ठीक है। अगर एक ही हड्डी इन्वॉल्व है तो यूजुअली ये काफ़ी नहीं करना चाहिए लोगों को, मतलब प्रेफर नहीं करते आजकल के सर्जन्स, है ना। दूसरा तरीका है दूरबीन पद्धति से एंडोस्कोपिकली अगर करें तो हल्का सा चीरा देते हैं और मैं आपको आके बताता हूँ कैसे करते हैं। तो यूजुअली जैसे मैंने आपको कहा ऑपरेशन जो है हम पीछे से करते हैं दोस्तों हमेशा, ठीक है। अगर किसी भी व्यक्ति का आप ऐसा ऑपरेशन होना है तो उसे हम उल्टा लिटाएंगे, उल्टा लिटाने के बाद ही इसका ऑपरेशन होगा, चाहे हम उसको चीरा दे के करें यहाँ से, चाहे हम दूरबीन पद्धति से। अब जैसे आप देखिए यहाँ पे आपको लाल लाल भाग दिख रहा है, है ना। अब इसके लिए हम क्या करेंगे, बीच से नहीं जाता है सर्जन, जो सर्जन जो होते हैं वो साइड से जाते हैं, ठीक है, नस के ऊपर से, और ये जो भाग जैसे निकला हुआ इसको छोटे-छोटे हिस्सों में काट के इसको बाहर निकाल लेते हैं। ये दूरबीन पद्धति से होता है तो लैप्रोस्कोपिकली बोल देते हैं, और अगर हल्का सा चीरा दे के मशीन घुसा के, माइक्रोस्कोप घुसा के करें तो इसे हम माइक्रोस्कोपिक discectomy कह देते हैं। अक्सर मुझसे पूछते हैं कि क्या Spine Surgery कराना चाहिए, नहीं कराना चाहिए। देखिए दोस्तों, अगर दूसरे का किसी का होता तो मैं बोलता हाँ ये है वो है। आ, मेरे साथ भी यही हुआ कि स्पाइन में काफ़ी समय से दर्द था, साल भर से। जब मैंने एमआरआई कराई तो उसमें निकला कि काफ़ी ज़्यादा डिस्क जो है पीछे बल्ज हो गई है। दवा वगैरह तो मैं खा रहा था बट असर ऐसा कुछ हुआ नहीं। और फिर जैसे अभी मैं यूके में रहता हूँ, यूके में वेटिंग लिस्ट ज़्यादा है तो फिर मुझे इंडिया आना पड़ा। मैं इंडिया आया, अपने मेरे सीनियर सर्जन हैं एक परिचित, उनके पास जाके फिर रिस्क तो था दोस्तों, किंतु एमआरआई कराई और उसके बाद डिस्क जो माइक्रोस्कोपिक discectomy जैसे मैंने आपको बताया ये कराया दोस्तों मैंने। तो इससे जो मेरे पाँव में दर्द जाता राइट पाँव में, ये बंद हो गया। हालांकि अभी भी हल्का मुल्का कमर में दर्द ऐसा रहता है, किंतु पहले के मुकाबले अगर आप देखें बहुत कम हो गया दोस्तों, बहुत रिलीफ है मेरे को। तो मतलब मैं, हालांकि मैं मेडिकल डॉक्टर हूँ, किंतु यदि Spine Surgery करानी हो तो एक्सपीरियंस सर्जन से कराएं। कोशिश यही करिए कि दूरबीन पद्धति से हो। कई लोग का क्या होता है दोस्तों, बहुत सारा disc bulge एक साथ हो जाता है तो उनको फिर ओपन बड़ा चीरा ऑपरेशन करके उनमें रॉड वगैरह इम्प्लांट वगैरह लगाना पड़ता है, तो वो फिर बड़ा ऑपरेशन है दोस्तों काफ़ी ज़्यादा। किंतु यदि आपको लंबे समय से sciatica है और वो ठीक नहीं हो रही है और पाँव में निरंतर दर्द जा ही रहा है, कोई उसमें आराम नहीं आ रहा है दवाओं से, आपकी लाइफस्टाइल बहुत ज़्यादा इसे सफ़र कर रही है कि खाना सोना सब कुछ आपके लिए जो है दुखदाई हो गया है, तो ऐसे में दोस्तों ऑपरेशन के बारे में ज़रूर सोचें। जैसा मैंने कहा एक्सपीरियंस सर्जन से कराएं और डेफिनेटली रिलीफ आता है। हाँ, मैं आप लोग को जो एक्सरसाइजेस करता हूँ मैं आजकल खुद, जो मुझे फिजियोथेरेपी ने बताई है वो भी अगले वीडियो में आप सबको दिखाऊंगा, तो होपफुली उससे भी आराम आएगा आपको। और तब तक के लिए चैनल को इसी तरीके से अपना प्यार देते रहिए। मिलता हूँ आप सबको, जय हिंद।